हमारी पूरी दुनिया जानवरों से भरी पड़ी है लेकिन हम जब सबसे खतरनाग जानवरों की बात करते हैं तो हमारे सामने सबसे बड़े या खुंखार जानवर ही आते हैं जिन में से कई जानवर शायद आप खुली आँखों से देख भी नहीं सकते इनके करीब जाना भी आपको मौत के हवाले कर देगा तो चली दोस्तों जानते हैं दुनिया के सबसे खतरनाग जानवरों के बारे में लेट्स बिगिन कोन स्नेल दिखने में बिलकुल असाहय और भोले से दिखने वाले कोन स्नेल इस जानवर को देख अगर आपको इसे हाथ लगाने का मन किया अथवा आपने इसे हाथ लगा लिया तो समझ लोग किसी और चीज को छूने के लिए आपके हाथ पेर चलेंगे ही नहीं क्योंकि आप पैरलाइज हो जाओगे जी हाँ कॉन स्नेल कोनो टॉक्सिन नामक जहर इंजेक्ट करता है जिसका एंटी वेनोम याने कि इस जहर का तोड़ विज्ञान के पास भी उपलब नहीं है ये जहर आपके नर्व सेल्स का आपस में जुड़ा संपर्क तोड़ देता है इसी वज़े से आप पैरलाइज हो जाते हो कुदरत ने ये जहर कॉन स्नेल को इस वज़े से दिया है लेकिन ये जानवर आपकी सोच से भी सोगुना जादा खतरनाक है 160 फीट नीचे पानी में रहने वाला ये उक्टोपस इसके जहर से बस कुछी मिंटों में 26 लोगों को मौत के घाट उतार सकता है एक पेंसिल के आकार का ये जानवर अकसर पानी के अंदर कचडे में जाडियों में और पत्थरों में छिपा रहता है वैसे तो ये आम उक्टोपस के रंग में नजर आता है लेकिन इसे खत्रा महसूस होने पर ये अलट हो जाता है तभी इसके शरीर पर ब्लू रंग के रिंग्स दिखाई देने लगते हैं ब्लू रिंग्स दिखाई देने का मतलब है कि ये जहर छोड़ने के लिए पूरी तरह से तयार है अगर आप अंजाने में किसी भी तरह से इस जानवर के संपर्क में आ गये तो उस वक्त आप से ज़्यादा बदनसीब इंसान इस दुनिया में कोई नहीं होगा इस स्टोन फिश इस दुनिया में 1200 से भी ज़्यादा मचलियां जहरीली होती हैं लेकिन इन सब में सबसे डेंजरस होती है स्टोन फिश के पीट पर 13 स्पिंस होते हैं तता हर एक स्पिंस में जहर भरा होता है स्टोन फिश रेत में छिप कर अपने शिकार का इंतिजार करती हैं इसी वज़े से इसके इंसान के संपर्क में आने की संभावनाय बढ़ जाती है। किसी भी इंसान ने इस फिस पर पैर रख दिया, तो उस इंसान के लिए जिंदगी का सबसे बड़ा दर्दनाक अनुभा होगा। क्योंकि इस पिंस द्वारा जहर शरीर में पहुंच जाएगा तथा जहर का प्रभाव बढ़ने से मौद भी हो सकती है। इस टोन फिस्स ये डाइवर्स के लिए सबसे बड़ा खत्रा होती हैं क्योंकि ये मचली खुद को छिपाने में काफी माहिर है। पत्थर में बड़ी खुबी से छिपने की इसकी काबिलियत के चलते इससे स्टोन फिश कहा जाता है। हलाकि इस जहर का एंटी वेनों मौजूद होनी की वज़े से लोगों की जान बचाई जा सकती है। इस दुनिया में 2000 से भी ज़्यादा प्रकार की जैली फिश पाई जाती हैं जिसमें से 70 प्रकार की प्रजातियां ही आपको नुकसान पहुचा सकती है। बॉक्स जैली फिश में 43 प्रजातिया होती हैं। इसमें शामिल ब्लैक वीडो इस जैली फिश ने काट लिया तो आपके बचने की उमीद कुछ प्रचिसती रह जाती है। सिर्फ फिलिपिन्स में ही बॉक्स जैली फिश की वज़े से सलाना 20 से 40 लोग मरते हैं। इनसानों में सबसे जादा डर साप और मकड़ियों का होता है। योकि ये दोनों ही जानवर जहरीले होते हैं। मकडियों की 43,000 प्रजातियां इस दुनिया में पाई जाती हैं जिसमें से महस्त 30 प्रजातियां ही इंसान की जान ले सकती हैं। स्पाइडर्स में बना जहर असल में कुदरत ने सिर्फ छोटे जानवरों को मारने के लिए ही बनाया होता है। ये मिढख दुनिया के सबसे जहरीले मिढख में से एक है। ये एक साथ 10 लोगों को मौत की नीन सुला सकता है। इसकी तवजा के नीचे पोईजोनियस ग्लैंड होते हैं। इसके संपर्क में आते ही इंसान का हार्ट फेल हो सकता है। इसके मात्र एक ग्राम जहर से 15,000 लोगों को मारा जा सकता है। इसके इसी खासियत की वज़े से दुनिया के सबसे जहरीले जानवरों में शामिल किया जाता है। आदिवाशी शिकारी जानवरों का शिकार करने के लिए भाले और तीरों पर इसका जहर लगा कर जानवरों का शिकार करते हैं।